नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आपका स्वागत है। बात करते हैं आज के पंचांग की।
शुक्रवार 22 दिसंबर 2023, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास जमादी उल सानी 8, अयन दक्षिणायन उत्तरायण, ऋतु हेमंत शिशिर, मास मार्गशीर्ष पक्ष शुक्ल।
अब आपको बताते हैं आज की तिथि के साथ ही बताते हैं कि ये किस तरह आपके लिए फलदायी होने वाली है।
शुभ तिथि दशमी पूर्णा संज्ञक तिथि प्रातः 8:17 तक, तदंतर एकादशी नंदा संज्ञक तिथि अंतरात सूर्योदय पूर्व प्रातः 7:12 तक है। इसके बाद द्वादशी भद्रा संज्ञक तिथि प्रारंभ हो जाएगी। इस प्रकार आज एकादशी तिथि का क्षय हुआ है। दशमी तिथि में विवाह आदि मांगलिक कार्य, वास्तु, गृहारंभ, प्रवेश, यात्रा आदि और इसी प्रकार एकादशी तिथि में भी उपरोक्त कार्य शुभ, शुभ व सिद्ध होते हैं।
और अब बात करते हैं नक्षत्रों की। नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहने वाला है, आप पर क्या असर रह सकता है।
नक्षत्र अश्विनी क्षिप्र व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि 9:36 तक, तदंतर भरणी उग्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र है। अश्विनी नक्षत्र में यात्रा, दवा ग्रहण, अलंकार, विद्या, चित्रकारी, कलादि कार्य, सवारी और विवाह अंग मांगलिक कार्य शुभ होते हैं। भरणी नक्षत्र में शुभ मांगलिक कार्य आदि शुभ नहीं कहे गए हैं।
और अब बताते हैं आज के योग के बारे में। जान लीजिए आज कौन सा विशिष्ट योग है।
योग परिग नामक नैसर्गिक अशुभ योग प्रातः 11:11 तक, तदुपरांत शिव नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग कुमार योग नामक शुभ योग रात्रि 9:36 तक तथा राजयोग नामक शुभ योग अंतरात 7:12 से सूर्योदय तक है। करण गर नामकरण प्रातः 8:17 तक, तदंतर वणिज नामकरण शाम 7:44 तक, इसके बाद अंतरात 7:12 तक भद्रा संज्ञक विष्टि नामकरण है।
अब बात करते हैं आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों की।
व्रतोत्सव सायन मकर में सूर्य प्रातः 8:58 से मोक्षदा एकादशी व्रत स्मारतों का, गीता जयंती, मौनी एकादशी जैन, राष्ट्रीय पौष मास सूर्य उत्तरायण, शिशिर ऋतु, राष्ट्रीय गणित दिवस व गणितज्ञ श्रीनिवासन रामानुजन जयंती व गणमूल रात्रि 9:36 तक।
और अब नजर डालते हैं चंद्रमा की स्थिति पर, राहु काल पर और जानते हैं दिशाशूल के बारे में।
चंद्रमा चंद्रमा संपूर्ण दिवारात्रि मेष राशि में रहेगा। दिशाशूल शुक्रवार को पश्चिम दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पूर्व दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यमान से प्रातः 10:30 बजे से दोपहर 12 बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
बात करते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए की।
शुभ मुहूर्त आज अश्विनी नक्षत्र में प्रसूति स्नान, नामकरण, अन्नप्राशन, शल्य चिकित्सा व हल प्रवहन आदि के यथा आवश्यक शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से पूर्वाह्न 11:08 तक क्रमशः चर लाभ व अमृत, दोपहर 12:25 से दोपहर बाद 1:42 तक शुभ तथा शाम 4:17 से सूर्यास्त तक चर के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं तथा दोपहर 12:04 से दोपहर 12:46 तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है।
आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में भी बताते हैं आपको।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम चे, चो, ला, ली, लू आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि मेष है। मेष के स्वामी मंगल हैं। इनका जन्म स्वनपात से है। सामान्यतः ये जातक धनी, आभूषण व अच्छी पोशाक पहनने के शौकीन, प्रत्येक कार्य में होशियार, बुद्धिमान, चंचल नेतृत्व देने वाले, जनप्रिय, परोपकारी, ऐश्वर्य संपन्न, यशस्वी और बोलने में होशियार होते हैं। इनका भाग्योदय 24 वर्ष की आयु तक हो जाता है। मेष राशि वाले जातकों के रुके हुए कार्यों में सफलता मिलेगी। राजनीति में मान सम्मान में वृद्धि होगी। उत्सव आदि में भाग लेने के अवसर मिलेंगे।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र, चौघड़िया आदि के बारे में जाना आपने। खास ध्यान देने वाली बात यह है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। ईश्वर से कामना करते हैं कि आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।